हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और ओमिक्रॉन के इस संक्रमण के दौर में खुद को सुरक्षित रखने का हर संभव प्रयास कर रहे होंगे और साथ ही साथ आप अपने करियर को ज़्यादा फोकस कर रहे होंगे। करियर को फोकस करने से हमारा तात्पर्य है कि आप अपने स्टडी को अब पहले की तुलना में ज़्यादा फोकस कर रहे होंगे, उस पर ज़्यादा ध्यान दे रहे होंगे। ठीक है, तो आइए आज के अपने इस क्लास में हम लोग क्या कुछ खास सीखने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग इस पर एक छोटा सा चर्चा करते हैं। आज pronoun के इस फोर्थ लेक्चर में हम लोग जो सीखने जा रहे हैं उनमें से इम्पोर्टेंट चीज़ें कौन-कौन सी है, तो सबसे पहले है आपका reflexive pronoun, उसके बाद emphatic pronoun, ठीक है, उसके बाद हम लोग सीखेंगे रेसिप्रोकल pronoun और फिर हम लोग सीखेंगे कि क्या विच का यूज़ लिविंग के लिए भी हो सकता है, यदि हाँ तो किस कंडीशन में। ठीक है, तो आज हमारा प्राइम फोकस इन चीज़ों पर रहने वाला है। और हाँ, आप बिल्कुल भी चिंता न करें, रिफ्लेक्सिव एम्फेटिक से आपके एसएससी एग्ज़ाम में रेगुलर बेसिस पे लगभग हर बार कुछ न कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, किसी न किसी शिफ्ट में हर एग्ज़ाम में क्वेश्चन इससे देखे जाते हैं और इसको हम लोग बिल्कुल नए अंदाज में पढ़ेंगे, इस तरीके से पढ़ेंगे, इस अंदाज में पढ़ेंगे कि इनसे पूछे जाने वाले जो क्वेश्चन हैं वो कभी भी आपसे गलत आज के बाद नहीं होंगे और इनका जो कॉन्सेप्ट है आपको रटने की कहीं भी कोई ज़रूरत नहीं होगी, एकदम से आसान तरीके से आपके दिमाग में ये छप जाएगा। ठीक है, तो आज के इस क्लास को आगे बढ़ाने के पहले आइए हम लोगों ने पिछले क्लास में अर्थात pronoun के थर्ड लेक्चर में जो सीखा था एक बार छोटा सा उसका ग्लिम्स देखते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस ग्लिम्स के साथ। पिछले क्लास में हमने आपको इन सबों के बारे में पढ़ाया था और इन सबों को पढ़ाने के बाद, इनके कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद हम लोगों ने इन पर बेस्ड ये कुछ क्वेश्चन किए थे और कुछ क्वेश्चन हमने जानबूझकर इंटेंशनली छोड़ दिया था। आपसे कहा था कि आप इन क्वेश्चन का आंसर कहाँ करेंगे, तो यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में करेंगे। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चन हमने जानबूझकर छोड़ दिया था, ये सारे उसी पैटर्न के क्वेश्चन थे। और फिर इनके बाद यहाँ ये डिस्ट्रीब्यूटिव हम लोगों ने पढ़ा था, तो पिछले क्लास में हम लोगों ने डेमोन्स्ट्रेटिव पढ़ा, फिर डिस्ट्रीब्यूटिव पढ़ा और इन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पे किए थे। ठीक है, इसके बाद फिर हम लोग डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद हम लोगों ने पढ़ा था ये, ये क्या है भाई, तो ये है इनडिफिनिट pronoun, इसके बारे में भी हमने आपको पढ़ाया था और इन पर बेस्ड ये कुछ क्वेश्चन है जिनको हम लोगों ने पिछले क्लास में सॉल्व किया था। ठीक है, तो अब आज के क्लास में हम लोग क्या कुछ सीखने जा रहे हैं, इसके शुरुआत हम लोग करेंगे यहाँ से। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पढ़ना शुरू करेंगे विच से, लेकिन इनको पढ़ने के पहले, आज के लेक्चर को शुरू करने के पहले हम एक बार आपको रिमाइंड करवाते चलें कि हमारा वीडियो कब कब आता है। तो हमारा वीडियो प्रत्येक मंगलवार और गुरुवार को शाम में पाँच बजे आता है। वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें।
और हाँ, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जो घंटे का निशान है उसको दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि हमारे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आप तक आसानी से सबसे पहले पहुंचते रहें। ठीक है, तो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। और हम अब आपको यहां पे थोड़ा सा और कुछ जानकारी देते चलें। हम लोगों का ये जो वीडियो सेशन चल रहा है बिल्कुल निःशुल्क है, इसमें कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन चार्ज इंक्लूड नहीं है। ठीक है, इसमें सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाते हैं और सोमवार से लेकर शुक्रवार तक जितने भी क्लासेस होते हैं सबका आपको पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड कराया जाता है। एवरी संडे जिस किसी भी सब्जेक्ट के जो भी कॉन्सेप्ट मंडे टू फ्राइडे के क्लास में पढ़ाए गए होते हैं उन सबों से रिलेटेड आपको every Sunday practice set available करवाया जाता है। प्रैक्टिस सेट जिसमें 25-25 क्वेश्चन हर सब्जेक्ट के होते हैं। ठीक है, और इन सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड जो 25-25 क्वेश्चन के सेट आपको दिए जाते हैं वो आपको मिलेगा कहाँ, अब इसकी चर्चा हम लोग कर लें। आपको इस क्लास का जो पीडीएफ चाहिए वो पीडीएफ कहाँ मिलेगा, तो ये सारे पीडीएफ मिलेंगे, प्रैक्टिस शीट मिलेंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेंगे कहाँ पे, तो हमारे वेबसाइट पे। अब हमारे वेबसाइट का लिंक कहाँ मिलेगा जहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, तो वो हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। ठीक है, और यदि पीडीएफ को डाउनलोड करने में आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत हो तो आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे बेहिचक फ़ोन कर सकते हैं। आप बता सकते हैं कि अजीत सर ने वीडियो में ऐसा बताया था और अजीत सर के कहने से मैं आपको ये कॉल कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पीडीएफ या प्रैक्टिस क्वेश्चन, प्रैक्टिस शीट को डाउनलोड करने में ये, ये समस्या हो रही है। हम और हमारी टीम आपका हर संभव प्रयास करेंगे कि जहां तक हो सके वहां आपकी मदद की जाए। और हाँ, ये जो वीडियो लेक्चर है ये CHSL और CGL के साथ साथ आपके SSC के सभी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो SSC के CGL और CHSL दोनों के टीयर वन में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों के क्वेश्चन, सिलेबस और पैटर्न सब सेम है, इसलिए ये वीडियो दोनों ही एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इक्वली इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इनके अलावा भी जैसे स्टेनोग्राफर हो गए, सीपीओ हो गया, एमटीएस हो गया, इन सारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये हमारा वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और चूँकि ये निःशुल्क है, इसको लाने का उद्देश्य ये था या अभी भी है कि हम लोग भारत में, अपने देश में, अपने राज्य में रहने वाले किसी भी प्रकार से ऐसे स्टूडेंट जो आर्थिक रूप से परेशान हों या आर्थिक रूप से थोड़ा बहुत भी कमज़ोर हों, उनको हम लोग मदद करके उनका सिलेक्शन SSC में जल्द से जल्द करवा सकें। ठीक है, तो इसका ध्यान रखते हुए आप सब लोग अपने करियर को थोड़ा सा फोकस करें और हम चाहेंगे कि जल्द से जल्द आपका सिलेक्शन SSC के या तो CGL में हो जाए या CHSL में हो जाए। ठीक है, चलिए अब वीडियो को हम लोग यहाँ से आगे बढ़ाते हैं।
ये जो विच है, आम तौर पे हम सब लोगों ने बचपन से ये पढ़ा है कि विच का यूज़ किया जाता है नॉन लिविंग के लिए। किसके लिए? नॉन लिविंग थिंग्स के लिए। लेकिन विच का यूज़ लिविंग के लिए भी होता है। कब होता है, कैसे होता है, इसको हम लोग सीखते हैं। विच का यूज़ सिलेक्शन के केस में, किस केस में? फॉर सिलेक्शन। सिलेक्शन के केस में यदि जैसे मान लीजिए कि हम सब लोग यहाँ पे एक ऑफलाइन क्लास में बैठे हुए हों, ठीक है, और मुझे आप में से किसी एक बच्चे को चाय मंगाने के लिए, समोसा मंगाने के लिए, या मान लीजिए कि मेरे हाथ में ये मार्कर होता, ठीक है, ये वाइट बोर्ड होता, स्मार्ट बोर्ड नहीं होता, तो इसका इंक ख़त्म हो गया हो, सूख गया हो, इंक मंगाने के लिए ऑफिस में भेजना होता या बाहर किसी दुकान में भेजना होता, तो मुझे ये चुनना होता कि आप में से क्लास में बैठे हुए जितने भी स्टूडेंट्स हैं इनमें से किसको मैं बाहर भेजूं। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे केस में जो स्टूडेंट है वो क्या होता है? स्टूडेंट होता है लिविंग। तो ऐसे केस में लिविंग के लिए भी हम लोग यूज़ करते हैं विच का। किसका यूज़ करते हैं? विच का, ठीक है। आगे चल के आपको ये भी पढ़ना है, आपके एसएससी में क्वेश्चन पूछा जाता है कि दो में से किसी एक का सिलेक्शन करना हो, चयन करना हो, तो वहाँ भी हम लोग विच का यूज़ दोनों के लिए कर सकते हैं समान रूप से। दोनों कहने का अर्थ ये है कि चाहे वो लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग हो, लिविंग और नॉन लिविंग दोनों में से किसी के केस में हम लोग विच का use in case of selection करते हैं। जैसे मान लीजिए कि मेरे हाथ में ये दो पेन होता, एक ब्लैक होता, एक दूसरा वाइट होता, ठीक है, और आपके क्लास का जो मॉनिटर होता उसको इन्हीं दोनों में से किसी एक का चयन करना होता। तो फिर इस केस को एक्सप्रेस करने के लिए के लिए भी, ऐसी बात को बताने के लिए भी हम लोग यूज़ करेंगे विच का, ठीक है। बात समझ में आया, क्लियर है? चलिए तो अब यहाँ से चलते हैं आगे इनके कुछ क्वेश्चन की तरफ, और हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं कि विच का यूज़ किस किस अर्थ में होता है। तो एक अर्थ अभी अभी हम लोगों ने सीखा इन केस ऑफ सिलेक्शन, ठीक है, इन केस ऑफ सिलेक्शन, चयन करने के लिए, चुनने के लिए। दूसरा, विच का यूज़ और कहाँ होता है, किस अर्थ में होता है। विच विच का मतलब जिसका, जिसकी, ठीक है, जिनमें, इस इस सेंस में भी, इस अर्थ में भी विच का यूज हम लोग करते हैं। अब आइए यहाँ से हम लोग इन क्वेश्चन के माध्यम से इसको और बेहतर तरीके से सीखने का प्रयास करते हैं। This is the bag in dash the money was kept. ये वही बैग है, यह वही बैग है जिसमें पैसा रखा गया था, जिसमें। अब देखिए, हमने आपको पिछले क्लास में भी बताया था कि कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, उसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे उसका फर्स्ट लेटर यदि क से शुरू हो तो वो होता है इंट्रोगेटिव, और यदि कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो उसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पर उसका फर्स्ट लेटर हिंदी में शुरू हो ज से, किससे शुरू हो? ज से शुरू हो। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं रिलेटिव। क्या कहते हैं हम लोग? तो हम लोग इसको कहते हैं रिलेटिव। ठीक है, फिर इसके रेफरेंस में हमने और कुछ जानकारी भी आपको दी थी। इंटरोगेटिव pronoun भी होता है, इंटरोगेटिव एडजेक्टिव भी होता है, इंटरोगेटिव एडवर्ब भी होता है और relative pronoun भी होता है, रिलेटिव एडवर्ब भी होता है। ठीक है, इसके रेफरेंस में हमने एक और बात आपको पिछले क्लास में बताई थी कि इंटरोगेटिव इंटरोगेटिव pronoun और इंटरोगेटिव एडवर्ब, इन दोनों को एक साथ मिक्स करके आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोनों को इंडिविजुअली अलग-अलग करके आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछे जाते और नहीं आपको पढ़ाया जाता है। ठीक है, तो इसका कंक्लूजन या इसको इन अ ब्रीफ हमने पहचानने के लिए एक ही बात आपको बताई थी कि यदि किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड का यूज़ हिंदी में ट्रांसलेट करने पे ज से शुरू हो तो इस अर्थ में यदि किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड का यूज़ किया जाए तो वो किसका काम करता है? रिलेटिव का काम करता है। अब देखिए यहाँ पे ये दैट, दैट का एक मीनिंग होता है कि, ठीक है, दैट का दूसरा मीनिंग होता है वह, दैट का दूसरा और भी मीनिंग होता है, क्या होता है? तो वो भी शुरू होता है ज से। ये वही सबसे अच्छी चीज़ें हैं जिसकी चर्चा हमने करी थी। फिर वहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे दैट का। क्यों करेंगे? तो वो करेंगे सुपरलेटिव डिग्री के प्रेजेंट होने के कारण। तो इन बातों पे चर्चा हम लोग और डिटेल में करेंगे कहाँ पे, जब हम लोग relative pronoun पढ़ेंगे। ठीक है, अब फिलहाल देखिए दैट को यदि हम छोड़ दें तो ये डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड, ये डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड और विच भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड। और यहाँ पे जो सेंस निकल रहा है वो क्या निकल रहा है? ये वही बैग है जिसमें, जिसमें, अब ये जो हम जिसमें लिख रहे हैं, इस जिसमें का शुरुआत किससे हो रहा है भाई? इसका फर्स्ट लेटर किससे शुरू हो रहा है? तो फर्स्ट लेटर किससे शुरू हो रहा है? ज से। किससे? ज से। अब ज से शुरू हो रहा है तो ये क्या हो गया? रिलेटिव हो गया। क्या हो गया? रिलेटिव हो गया। ठीक है, बात समझ में आई? तो हुम और हु का यूज करते हैं हम लोग लीविंग के लिए। किसके लिए? लीविंग के लिए। इस हुज का यूज भी करते हैं किसके लिए? लीविंग के लिए। आइए अब इसको थोड़ा सा बोर्ड को क्लीन करके और बेहतर तरीके से हम आपको लिख के समझाने का प्रयास करते हैं। देखिए आगे चल के हम लोगों को पढ़ना है relative pronoun, उसमें हम लोगों को पढ़ना है who, whom, whose, which, that और ऑफ which.
ठीक है, अभी हम ज़्यादा डिटेल में आपको ले जाना पसंद नहीं करेंगे क्योंकि इसके विस्तृत रूप से चर्चा हम लोग करेंगे relative pronoun पढ़ते हुए। ऑफ विच का यूज हम लोग करते हैं N L, N L for non living. N L का मीनिंग क्या है? नॉन लिविंग अर्थात निर्जीव के लिए। हु का यूज करते हैं हम लोग लिविंग के लिए। हुम का यूज करते हैं लिविंग के लिए। हुज का यूज करते हैं लिविंग के लिए। विच का यूज करते हैं नॉन लिविंग के लिए। किसके लिए? नॉन लिविंग के लिए। दैट का यूज लिविंग के लिए भी करते हैं और नॉन लिविंग के लिए भी समान रूप से किया जाता है। लेकिन अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया कि विच का use in case of selection living के लिए भी होता है। बात समझ में आई? अब जरा देखिए, ये वही बैग है जिसमें पैसा रखा गया था। तो बैग लिविंग या नॉन लिविंग? नॉन लिविंग। तो नॉन लिविंग है तो हुम कैंसल हो गया, हुज कैंसल हो गया, क्या बचा? दैट और विच। ठीक है, तो जिसमें दैट का यूज यूँ ही कहीं नहीं हो जाता है, दैट का अलग कंडीशन है। यदि वो कंडीशन अप्लाइड होता है तभी दैट का यूज होता है, अदरवाइज that का यूज हम लोग नहीं करते हैं। तो फिलहाल आप यहाँ पे समझिए कि यहाँ पे दैट का कोई कंडीशन फुलफिल नहीं हो पा रहा है। इसकी और विस्तृत चर्चा हम लोग करेंगे relative pronoun में। ठीक है, अब हमारे पास क्या ऑप्शन बचा? विच। क्या बचा? विच। ये वही बैग है जिसमें पैसा रखा गया था। नेक्स्ट, बोर्ड को क्लीन करते हैं और यहाँ से चलते हैं आपको थोड़ा सा आगे लेकर। अगले क्वेश्चन को जरा देखिए ध्यान से और इसको बनाने का प्रयास कीजिए। तो आशा करते हैं अब तक आपने इस क्वेश्चन को बना लिया होगा। यहाँ देखिए, we have two telephone operators, हमारे पास दो ही टेलीफोन ऑपरेटर हैं। जैसे मान लीजिए एक रिलायंस का जियो हो, दूसरा भारती एयरटेल हो, वोडाफोन आइडिया नहीं हो, ठीक है, तीसरा कोई ऑप्शन नहीं हो। Dash of them do you want. तो अब जरा देखिए इस सेंटेंस में, इस क्वेश्चन में सिलेक्शन का सेंस एक्सप्रेस हो रहा है या नहीं। आपके पास दो हैं और दो में से किसी एक का चयन आपको करना है। तो ऐसे केस में हम लोग होम का यूज़ नहीं करते हैं, व्हाट का यूज़ नहीं करते हैं, हु का यूज़ नहीं करते हैं। In case of selection we use which for living and non living both. अब यहाँ पे लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, चूंकि सिलेक्शन की बात हो रही है तो इन सिलेक्शन के केस में हम लोग किसका यूज़ करेंगे, तो यूज़ करेंगे विच का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है self and selves, self and selves. अब सबसे पहले ये है क्या, इसकी चर्चा हम लोग करें।
देखिए, इसको थोड़ा सा हम आपको एक्सप्लेन करते चलें। किसी भी वर्ड के एंडिंग में लास्ट में यदि आपको सेल्फ या सेल्फ्स लगा हुआ दिखाई दे, किसी भी वर्ड के एंडिंग में सफिक्स के रूप में आपको सेल्फ या सेल्फ्स लगा हुआ दिखाई पड़े, तो वो वर्ड दो ही चीज हो सकता है, तीसरा कुछ भी नहीं हो सकता। पहला, पहला क्या होगा? तो पहला होगा रिफ्लेक्सिव, या तो रिफ्लेक्सिव होगा या दूसरी संभावना क्या है कि वो एम्फेटिक हो सकता है। क्या हो सकता है? एम्फेटिक हो सकता है। तो यदि किसी वर्ड के एंड में सेल्फ या सेल्फ्स लगा हुआ आपको कहीं भी कभी भी दिखाई पड़े तो वो दो ही चीज हो सकता है, या तो वो reflexive pronoun होगा या तो वो emphatic pronoun होगा। इन्हीं दोनों में से किसी एक रूप में उसका यूज किया जाना संभव है, तीसरी कोई भी संभावना ही नहीं। तो अब ये रिफ्लेक्सिव क्या है और एम्फेटिक क्या है, इससे बार-बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जब भी कभी पूछे जाते हैं एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जिसको यदि आप ठीक तरीके से समझ लें तो आपसे ये क्वेश्चन या इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन जब भी कभी आपके एग्जाम में दिखाई पड़े, कहीं भी दिखाई पड़े, आपसे हर बार बनेगा, हर बार बनेगा और हर बार सही का सही बनेगा। ठीक है, तो आइए इनको समझने के लिए हम आपको लेकर चलते हैं बोर्ड पर। अब देखिए, इनको समझने के लिए सबसे आसान सा एक तरीका है, हम लोगों ने बचपन में पढ़ा था रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। क्या पढ़े थे हम लोग? Reflection of light. तो ये लाइन थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है, हम एक सीधा लाइन खींचने का प्रयास करें और मान लीजिए कि एक स्ट्रेट लाइन है और ये एक प्लेन मिरर है। क्या है ये? तो ये एक प्लेन मिरर है। ठीक है, अब देखिए, हम सबों ने बचपन में पढ़ा था कि यदि हम सबों ने बचपन में पढ़ा था कि यदि ये कोई प्लेन मिरर हो, ठीक है, सरल दर्पण हो, तो इस पे एक रे ऑफ लाइट ऐसे आती है और ये रे ऑफ लाइट ऐसे ही वापस हो जाती है। ये होता था एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये होता था एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। ये आपतित किरण, ये परावर्तित किरण, ऐसा आपने पढ़ा था। और ये बीच में होता था नॉर्मल, ठीक है, ये बीच में क्या होता था? नॉर्मल होता था। तो मान लीजिए कि यहाँ पे कोई एक इंसान खड़ा है, ठीक है। और मान लीजिए कि यहाँ पे एक टॉर्च है, ठीक है, टॉर्च से एक रे ऑफ लाइट डाली जा रही है इस नॉर्मल के अलोंग, इस नॉर्मल लाइन पे हमें इस रे ऑफ इंसिडेंस और रे ऑफ रिफ्लेक्शन, आपतित किरण परावर्तित किरण से फिलहाल हमारा कोई मतलब नहीं है। हमारा मतलब कहाँ पे है, तो इस रे ऑफ लाइन पे जो नॉर्मल रे होता है, जो परपेंडिकुलर होता है, 90 डिग्री का कोण बनाता है, ठीक है, समकोण होता है। इसी समकोण पे, सरल दर्पण पे, प्लेन मिरर पे एक रे ऑफ लाइट डाली जाती है टॉर्च से। तो ये रे ऑफ लाइट कैसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ठीक है। अब चूंकि 90 डिग्री पे जा रहा है, नॉर्मल के अलोंग जा रहा है, तो ये रिफ्लेक्ट होके फिर आएगा किस पे, इसी पे, ठीक है। तो ये रिफ्लेक्ट होके कहाँ रिसीव होगा, इसी टॉर्च पर। ये क्या था हमारा, तो ये था टॉर्च। अब जरा आप यहाँ ध्यान दीजिए और ध्यान से इसको एकदम इत्मीनान से, आराम से समझने का प्रयास कीजिए। इसमें क्या दिखाई दे रहा है, हो क्या रहा है। एक टॉर्च है, उस टॉर्च से 90 डिग्री के एंगल पे इस प्लेन मिरर पे, समतल दर्पण पे एक प्रकाश की किरण डाली गई। और 90 डिग्री पे जब भी कभी हम लोग कोई भी प्रकाश की किरण डालते हैं तो वो जिस लाइन पे जाता है उसी लाइन पे वापस रिफ्लेक्ट हो जाता है, परावर्तित हो जाता है। ऐसा हम सब लोगों ने बचपन में स्कूल में साइंस में पढ़ा है, ठीक है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। आप में से कुछ बच्चों का कहना था कि सर बिल्कुल basic level से सीखना चाहिए हम लोगों को, तो देखिए एकदम basic level से ही हम लोग सीख रहे हैं, ठीक है। और एकदम इस तरीके से हम लोग सीख रहे हैं, इतने आसान तरीके से सीखने समझाने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि शायद ही इतना आसान तरीका से कोई आपको सिखाया समझाया होगा, ठीक है, या कोई सिखाता समझाता होगा। अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे, तो टॉर्च से ऐसे लाइट डाली जा रही है, ये टॉर्च है मेरे हाथ में, मान लीजिए कि टॉर्च है और इसे 90 डिग्री के एंगल पे एक रे ऑफ लाइट डाला जाएगा। अब ये बताइए काम का करने वाला कौन है? ये हम इसलिए समझा रहे हैं क्योंकि हम सबों ने बचपन से पढ़ा है कि सेंटेंस का फॉर्मेट क्या होता है भाई, स्ट्रक्चर क्या होता है। तो स्ट्रक्चर होता है subject plus verb plus object. Subject क्या होता है, तो डूअर होता है, काम का करने वाला होता है, ठीक है। हम आपको ये समझाने का यहाँ पे प्रयास कर रहे हैं कि ये यदि टॉर्च है, इससे रे ऑफ लाइट डाला गया प्लेन मिरर पे, तो लाइट डालने का, प्रकाश डालने का काम कौन कर रहा है, ये टॉर्च, ठीक है।
प्रकाश जो है समतल दर्पण पे जाती है, टकरा के 90 डिग्री के एंगल पे फिर से वापस आएगी। वापस कहाँ पे आएगी? तो टॉर्च पर ही आएगी। कहाँ पे आएगी? टॉर्च पर ही आएगी। अब जरा ध्यान दीजिए, तो सब्जेक्ट क्या होता था? काम का करने वाला होता था, ठीक है। ऑब्जेक्ट क्या होता था? किसी काम से प्रभावित होने वाला व्यक्ति या वस्तु कहलाता था ऑब्जेक्ट, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ये टॉर्च था, काम का करने वाला था, चूंकि प्रकाश ये डाल रहा था, प्रकाश इसे निकल रहा था, तो प्रकाश डालने का काम ये कर रहा था, और प्रकाश उससे टकरा के वापस किस पे आ रही है? इसी पे आ रही है। तो काम का करने वाला भी यही था और जो काम किया उससे प्रभावित होने वाला भी यही है। ये बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो कहने का कुल मिलाकर मतलब मेरा ये था कि यदि किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट ये दोनों यदि सेम हो, जो सब्जेक्ट हो वही ऑब्जेक्ट हो, जो ऑब्जेक्ट हो वही सब्जेक्ट हो, ऐसा यदि कहीं भी हो जाए, इसको दूसरे शब्दों में फिर से समझें, जो काम का करने वाला हो वो अपने काम से खुद को ही प्रभावित कर रहा हो, या वो जिस काम को कर रहा हो उस काम से खुद ही प्रभावित हो रहा हो, ठीक है। तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग इस ऑब्जेक्ट की जगह पे यहाँ पे, कहाँ पे, ऑब्जेक्ट की जगह पे यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं reflexive pronoun. कौन सा pronoun? Reflexive pronoun. कहाँ पे यूज करते हैं? ऑब्जेक्ट की जगह यूज करते हैं। और इसके आगे की बातों को और हम लोग सीखते हैं थोड़ा सा आगे चलकर, आगे चलकर सीखते हैं यहीं पे। दूसरा कॉन्सेप्ट इसका क्या था? ये था हमारा पहला कॉन्सेप्ट, जिससे रिफ्लेक्सिव का यूज कहाँ करना है ये तय होता है, ठीक है। अब दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है कि रिफ्लेक्सिव कहाँ आता है? तो वर्ब के बाद आता है। कहाँ आता है? वर्ब के बाद में आता है। तीसरा कॉन्सेप्ट ये है कि रिफ्लेक्सिव और वर्ब के बीच में ये वर्ब है, वर्ब और रिफ्लेक्सिव और रिफ्लेक्सिव, वर्ब और रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव समझ रहे हैं जिसके लास्ट में सेल्फ या सेल्फ लगा हो। वर्ब और रिफ्लेक्सिव के बीच में, के बीच में कोई, कोई भी दूसरा शब्द, दूसरा शब्द नहीं आ सकता, नहीं आता।
ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब इनको जरा और डिटेल में हम लोग सीखें। आइए एक दो फोटो हम आपको दिखाते हैं, इमेज को हम आपको दिखाते हैं। तो चलते हैं इमेज के डायरेक्शन में, एक दो इमेज हम आपको दिखाएं और आप उस इमेज में देखिए क्या हो रहा है और उस इमेज के माध्यम से आप ये जानने का, पहचानने का जरा प्रयास कीजिए। इस चित्र को देखिए, इस इमेज में आपको क्या दिख रहा है? एक प्लेन मिरर है और उस प्लेन मिरर में एक छोटा सा बालक है, बच्चा है जो देख रहा है। देखने का काम कौन कर रहा है? बच्चा। देख किसको रहा है? खुद ही को देख रहा है। तो इस पिक्चर के माध्यम से आपको ये समझने को मिलता है कि जो सब्जेक्ट है वही ऑब्जेक्ट है। तो सब्जेक्ट इक्वल टू ऑब्जेक्ट हो जाए तो अभी अभी हमने आपको यही बताया था, सब्जेक्ट इक्वल टू ऑब्जेक्ट हो जाए तो इस ऑब्जेक्ट की जगह पे हम लोग क्या यूज़ करते हैं? तो यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं reflexive pronoun का। किसका यूज़ करते हैं? रिफ्लेक्सिव का। कहाँ यूज़ करते हैं? ऑब्जेक्ट की जगह यूज़ करते हैं। और इस वर्ब और ऑब्जेक्ट के बीच में कोई भी दूसरा वर्ड नहीं आ सकता, और अगर आ गया तो, तो वो ग्रामर की एरर होगी, गलती होगी। ठीक है, एक और इमेज आपको दिखाते हैं जिसको देख के आपको काफ़ी मज़ा आएगा। अभी तक आपको मज़ा नहीं आया हो तो ये इमेज आप ध्यान से देखिए। इस इमेज में आप देख पा रहे हैं कि एक मंकी है और वो मिरर में देखने का प्रयास कर रहा है। देखने का काम फिर कौन कर रहा है? तो यही कर रहा है। काम का करने वाला यही है। मिरर में दिख किसको, सॉरी मिरर में ये देख किसको रहा है? खुद ही को देख रहा है। तो देखने का काम भी यही कर रहा है और दिख भी यही रहा है। तो यहाँ से फिर हमें ये कंक्लूजन मिलता है कि सेंटेंस का ये जो फॉर्मेट होता है subject plus verb plus object, इस सिचुएशन में फिर से हमें ये प्राप्त होता है कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों क्या है? सेम है, दोनों एक ही है। ठीक है, ये जो मंकी है इसमें भी वही मंकी है, इसमें कोई दूसरा मंकी नहीं है। ठीक है, ये देखने का काम कर रहा है और देख भी खुद ही को रहा है। ठीक है, जैसा हम लोग भी डेली सुबह शाम किया करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ से। तो इसका निष्कर्ष हमें ये मिलता है कि यदि कभी भी कहीं भी सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट किसी भी सेंटेंस में सेम हो जाए अर्थात जो सब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट है दोनों यदि कहीं भी किसी भी सेंटेंस में सेम हो जाए तो इस ऑब्जेक्ट की जगह हम लोग क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं reflexive pronoun का। किसका यूज़ करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं reflexive pronoun का। ठीक है, बात समझ में आ गई। आशा करते हैं कि इस सारे कॉन्सेप्ट को देखने के बाद, ऐसे कुछ इमेजेस को देखने के बाद इसका जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट था आपके दिमाग में छप गया होगा। ठीक है, और यदि अभी तक भी आपके दिमाग में नहीं छपा हो तो आखिरी एग्जाम्पल आपके लिए। आखिरी एग्जाम्पल क्या है भाई, आपने गाना सुना होगा, मैं खुद को मिटा दूंगी तेरी चाहत में। ठीक है, मैं खुद को मिटा दूंगी तेरी चाहत में। ठीक है, अब मान लीजिए कोई लड़की चली सुसाइड करने और पंखे से लटक के खुद को मारने का प्रयास कर रही हो। अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पर फिर से एक बार, मरने का काम कौन कर रही है, लड़की। अच्छा, पंखे से लटक के सुसाइड करने का प्रयास कौन कर रही है, लड़की। अब लटक जाएगी पंखे से तो मरेगी कौन, वही जो लटकने का प्रयास कर रही थी वही मरेगी। तो लटकने का प्रयास कर रही थी, पंखे से मरने का प्रयास कर रही थी, सुसाइड करने का प्रयास जो कर रही थी वो क्या है, सब्जेक्ट है, और उससे प्रभावित भी तो वही होगी, अर्थात ऑब्जेक्ट भी वही होगी। तो सब्जेक्ट इक्वल टू ऑब्जेक्ट हो गया, सब्जेक्ट इक्वल टू ऑब्जेक्ट हो जाए तो हम लोग क्या यूज़ करते हैं, रिफ्लेक्सिव यूज़ करते हैं। कहाँ यूज़ करते हैं, इस ऑब्जेक्ट की जगह पर यूज़ करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए तो अब हम लोग सीखें कि आखिर हम लोग रिफ्लेक्सिव का यूज़ कहाँ करते हैं, कब कब करते हैं, या वो कौन कौन से वर्ब हैं जो अक्सर आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, अक्सर आपके एग्ज़ाम में दिखाई पड़ते हैं, जिसके बाद आपसे रिफ्लेक्सिव पूछा जाता है। ठीक है, तो ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ब हैं जिसको हम यहाँ पे लिखने का प्रयास कर रहे हैं। आप भी इसको सीखने का प्रयास कीजिए, आप नोट्स बनाएंगे बाद में। ठीक है, पहले सीखिए, समझिए। देखिए, acquit, absent, present, pride, resign, resign, dress, avail, adapt, accustom, introduce, etcetera. ये कुछ ऐसे वर्ब हैं जो बार बार फ्रिक्वेंटली आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और इनसे रिलेटेड रिफ्लेक्सिव के कॉन्सेप्ट जमकर यूज होते हुए दिखाई पड़ते हैं। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि ये जब भी कभी आपको दिखाई पड़ेंगे कसम खा लेना है कि इसके बाद हम लोग रिफ्लेक्सिव का यूज़ करेंगे। ठीक है, क्योंकि इंग्लिश में रट्टा मार के कुछ भी होता नहीं। ये अलग बात है कि आप बचपन से एक्सेप्शन रटते आ रहे हैं या रूल को रटते आ रहे हैं, इनको समझने का हम लोग प्रयास करते हैं। अब इनके साथ कुछ और कॉन्सेप्ट है। क्या कॉन्सेप्ट है? एक कस्टम के साथ हम लोग प्रेपोजिशन यूज़ करते हैं टू। अब आप कहेंगे कि एक तो pronoun पढ़ाने चले, pronoun में रिफ्लेक्सिव एम्फेटिक दोनों साथ में ही पढ़ना है। पहले रिफ्लेक्सिव हम लोग समझ लेते हैं, इसके बाद चलेंगे एम्फेटिक की तरफ। ठीक है, अब इसमें आप ये प्रेपोजिशन क्यों डालने लगे सर? क्योंकि इसमें कहाँ कहाँ पे एरर पूछा जाता है, तो या तो रिफ्लेक्सिव में एरर पूछेगा या इस प्रेपोजिशन में एरर पूछेगा। तो रिफ्लेक्सिव वाले सेक्शन में इन दो जगहों पे एरर पूछा जाता है। चूँकि दो जगहों पे पूछा जाता है या जहाँ कहीं भी जिस किसी भी सेक्शन में जिस किसी भी तरीके से इंटेंगल करके आपको ट्रैप करने का, आपको फंसाने का, एग्ज़ाम से बाहर निकालने का प्रयास किया जाता है, एज अ टीचर हमारा ये नैतिक जिम्मेवारी बनता है कि हम उन सभी सेक्शन को आपके सामने रखें और सबसे आपको अपडेट करें। ठीक है, ताकि आप सेलेक्ट हो सकें। फिर ये अडेप्ट, इसके साथ भी यूज होता है टू। अवेल के साथ एक ही प्रेपोजिशन यूज होता है ऑफ। ठीक है, ये एब्सेंट, इसके साथ यूज होता है फ्रॉम, एब्सेंट के साथ फ्रॉम। अक्विट, अक्विट के साथ भी हम लोग क्या यूज करते हैं? ऑफ। अक्विट का मतलब होता है किसी दोष या आरोप से मुक्त कर देना, बरी कर देना। जैसे कोई जज हो, जस्टिस हो, न्यायाधीश हो, वो किसी अपराध से किसी केस में किसी के ऊपर, मान लो मेरे ही ऊपर केस चल रहा हो, मेरे ऊपर मान लो मर्डर केस चल रहा हो या कोई भी केस चल रहा हो, तो ऐसे किसी आरोप से मुझे जो न्यायाधीश साहब थे वो हमें मुक्त कर देते, एक्सोनरेट कर देते। ठीक है, तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग इंग्लिश में वर्ड यूज़ करते हैं अक्विट। ठीक है, एक कस्टम क्या होता है? अभ्यस्त हो जाना। जैसे मान लीजिए कि हम लोग साउथ इंडिया में रहते हो, तो साउथ इंडिया में यदि रहते हैं तो उधर गर्मी थोड़ी ज़्यादा पड़ती है। ठीक है, और मान लीजिए कि किसी का जॉब लग गया नॉर्थ इंडिया में, हरियाणा में लग गया, शिमला में लग गया, ठीक है, नॉर्थ इंडिया में जो ठंडे एरिया है वहाँ पे उसकी कोई जॉब लग जाती है। मान लीजिए गवर्नमेंट जॉब लग गया, तो गवर्नमेंट जॉब लग गया तो वो छोड़ेगा तो नहीं, ठीक है, अब चूंकि वो साउथ में रहा था और उसका जो बॉडी था वो ज़्यादा हीट सहने के लिए सक्षम था। अब नॉर्थ में जाएगा तो थोड़ी सी दिक्कत तो होगी उसको, लेकिन धीरे धीरे उस माहौल में उसका जो शरीर है धीरे धीरे क्या हो जाता है, अभ्यस्त हो जाता है। ठीक है, इसको क्या कहते हैं, एकस्टम। अवेल का मीनिंग क्या होता है, मौके का फ़ायदा उठाना। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग और अब सीखें कि इनसे और कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हमने अभी अभी आपको बताया कि या तो इनमें से कोई एक वर्ब आपको गिवन होगा और यही वर्ब गिवन हो, इसके कोई गारंटी नहीं है, मैक्सिमम टाइम ये रिपीट होते हैं, इसलिए ये आपको बताया जाता है। ठीक है, इनके अलावा कोई भी वर्ब आपको गिवन हो तो आपको सिंपली एक ही बात चेक करना है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट यदि दोनों सेम है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट यदि दोनों सेम है तो ऑब्जेक्ट की जगह पे हम लोग क्या यूज़ करेंगे, ऑब्जेक्ट की जगह पे हम लोग यूज़ करेंगे reflexive pronoun का। ठीक है, reflexive pronoun कहाँ आता है, वर्ब के तुरंत बाद आता है। किसके बाद, वर्ब के तुरंत बाद आता है। ठीक है, और वर्ब और रिफ्लेक्सिव के बीच में कोई भी दूसरा शब्द नहीं आ सकता। जैसे एक एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लेते हैं। He should, he should avail, avail the opportunity. अब जरा इस सेंटेंस को आप ध्यान से देखिए। ये अवेल, मौके का फ़ायदा उठाना, उसको मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। ठीक है, तो ये क्या है, ये हमारा वर्ब हो गया, सब्जेक्ट ये हो गया, मौके का फ़ायदा उठाएगा किसका, अपॉर्चुनिटी का, तो ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट हो गया। तो यहाँ पे सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों सेम हुआ क्या, सब्जेक्ट इक्वल टू ऑब्जेक्ट है, नॉट इक्वल, नॉट इक्वल, तो यहाँ पे रिफ्लेक्सिव का यूज़ नहीं होगा, रिफ्लेक्सिव का यूज़ नहीं होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अगला एग्जाम्पल है we had, we had a grand party, we had a grand party and, and we enjoyed very much, very much. हम लोगों को एक बड़ी पार्टी मिली थी और हम लोगों ने पार्टी का बहुत मज़ा लिया। अब ज़रा देखिए यहाँ पे ये एंजॉय वर्ब मिल गया, एंजॉय वर्ब मिल गया, ये वर्ब है। मज़ा लेने का काम कौन कर रहा है, ये कर रहा है, तो ये क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। ठीक है, अब देखिए इसका ऑब्जेक्ट है नहीं। अब ज़रा ध्यान से देखिए, सोचिए, समझिए। आप किसी शादी में जाते हैं, वहाँ पे मान लीजिए डीजे बज रहा हो, आपको डांस करने का मन था, आपने जम के डांस किया, जम के पार्टी का मज़ा लिया। अच्छा आप ज़रा देखिए, मज़ा कौन ले रहा था, आप ले रहे थे।
थकेगा कौन? डांस करेंगे तो हरासमेंट किसको होगा? आप ही को होगा। मज़ा किसको आएगा? आप ही को आएगा। तो मज़ा लेने का जो काम आप कर रहे थे उससे प्रभावित कौन होगा? आप। लेने का काम कौन कर रहा था? आप। सब्जेक्ट हो गए आप। प्रभावित कौन होगा? आप ही होंगे। अर्थात सब्जेक्ट भी आप, ऑब्जेक्ट भी आप। तो इस सेंटेंस में हमें देखने को मिलता है कि subject is equal to object और सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों सेम हो तो हम लोग क्या यूज करते हैं? तो हम लोग यूज करते हैं reflexive pronoun का। किसका? reflexive pronoun का यूज करते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनेगा? हमें एंजॉय के बाद यहाँ पे यूज करना होगा वी का रिफ्लेक्सिव। तो वी का रिफ्लेक्सिव क्या होता है? Are selves, are selves. बात समझ में आ गई? ठीक है, चलिए तो एक और एग्जाम्पल लेते हैं। He absented from the meeting. अब देखिए इस सेंटेंस में फिर आपको क्या देखने को मिल रहा है, ये क्या है? सब्जेक्ट, ये क्या है? वर्ब। अब एब्सेंट होने से प्रभावित कौन होगा? वही होगा। ठीक है, मीटिंग में जो कुछ भी चल रहा हो उसकी इंफॉर्मेशन किसको नहीं मिलेगी? उसी को नहीं मिलेगी। जो रहेगा उसको मिलेगा, जो नहीं रहेगा उसको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस ही का रिफ्लेक्सिव यूज करेंगे। तो ही का रिफ्लेक्सिव क्या होता है? ही का रिफ्लेक्सिव होता है हिमसेल्फ। बात समझ में आ गई होगी। अब हम लोग चर्चा करते हैं कि एम्फेटिक का यूज कब किया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग समझते चलें कि इस एम्फेटिक का मीनिंग क्या होता है। एम्फेटिक का मीनिंग क्या होता है? एम्फेटिक का मीनिंग होता है, या एम्फेटिक बना एम्फेसाइज से। एम्फेसाइज का मीनिंग होता है जोर देना। एम्फेसाइज का मीनिंग क्या होता है? जोर देना। एम्फेसाइज का मीनिंग क्या होता है? जोर देना। तो ऐसा कोई भी pronoun, ऐसा कोई भी pronoun जो सब्जेक्ट पर जोर डालता हो, जो सब्जेक्ट को हाईलाइट करने का काम करता हो, उस pronoun को हम लोग कहते हैं emphatic pronoun. इसके लास्ट में भी सेल्फ ही लगा होता है, सेल्फ या सेल्फ ही लगा होता है। तो अभी थोड़ी देर पहले भी पढ़ाते समय हमने आपको यही बताया था, किसी वर्ड के एंडिंग में सेल्फ या सेल्फ लगा हो तो वो या तो रिफ्लेक्सिव होगा या तो एम्फेटिक होगा। रिफ्लेक्सिव कब होगा? जब सब्जेक्ट इक्वल टू ऑब्जेक्ट हो जाएगा। रिफ्लेक्सिव कब आएगा?
जब सब्जेक्ट इक्वल टू ऑब्जेक्ट हो जाएगा, कहाँ पर आएगा? तो वर्ब के तुरंत बाद आएगा। रिफ्लेक्सिव और वर्ब के बीच में कोई भी दूसरा वर्ड यूज नहीं किया जा सकता है। एम्फेटिक कहाँ आता है, आइए अब इसकी चर्चा करें। एम्फेटिक का यूज कब करते हैं, आइए इसकी चर्चा करें। जैसे मान लीजिए आपने कभी घर में कुछ खाने को बनाया, ठीक है, मान लीजिए जैसे न्यू ईयर का पार्टी था, तो न्यू ईयर के दिन आपने अपने पापा के लिए खुद से कुछ अच्छा डिश बनाया, ठीक है, और आप ले जाके पापा को खुद से सर्व कर दिए, पापा ने खाया, पापा को काफ़ी अच्छा लगा और आपके पापा जी आपसे पूछते हैं बेटा ये किसने बनाया था? तो भले कोई और भी बनाया हो, लेकिन यदि चीज़ें अच्छी बनी हो तो उसका श्रेय लेने का काम हम ही लोग करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपकी मम्मी बनाई हो, आपकी दीदी बनाई हो, भैया बनाए हो, कोई बनाया हो, लेकिन यदि अच्छा बना है और आप बनाने का काम कभी-कभी घर में करते हैं तो आप उसका श्रेय अपने आप को देने का प्रयास करते हैं। तो यदि पापा कहते हैं कि ये सब्जी किसने बनाई, ये काफ़ी अच्छी बनी है, तो आप तुरंत से कहते हैं पापा मैंने खुद बनाया, मैंने खुद बनाया, ठीक है, बात समझ में आ रही है। लेकिन यदि पापा कहते हैं कि घटिया बना था, तो आपने भी बनाया हो, आपने खुद ही क्यों ना बनाया हो उस सब्जी को, आप क्या करते हैं उसका श्रेय दूसरे के माथे पे लगा देते हैं, ठीक है, मम्मी बनाई, दीदी बनाई एंड सो ऑन। तो अब आप जरा यहाँ पे ध्यान से देखिए, समझिए। ये देखिए, ये सेंटेंस का फॉर्मेट होता है subject plus verb plus object, ठीक है, subject plus verb plus object. अब जरा ध्यान से देखिए, ये सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट यदि दोनों सेम हो तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज करते हैं, हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं रिफ्लेक्सिव का, ठीक है। एम्फेटिक का यूज कहाँ करते हैं, ये सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के तुरंत बाद यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं एम्फेटिक का। इस बात को ठीक से आप समझने का प्रयास कीजिए, हम दोनों को यहाँ पे एक साथ आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि दोनों में कहाँ पे अंतर होता है, ठीक है। अब देखिए सेल्फ वाला वर्ड इसमें भी लगा होता है, यानी कि सेल्फ वाला वर्ड यहाँ पे आएगा, कहाँ आएगा तो वर्ब के बाद आएगा, ठीक है। इसमें भी सेल्फ या सेल्फ लगा होता है, तो इस केस में जो सेल्फ वाला वर्ड आता है वो कहाँ आता है, वर्ब के पहले आता है। सब्जेक्ट के तुरंत बाद रहेगा, लेकिन रहेगा वर्ब से पहले। सब्जेक्ट के तुरंत बाद यदि सेल्फ या सेल्फ वाला वर्ड लिखा जाए तो हम लोग इसी को कहेंगे एम्फेटिक, और वर्ब के तुरंत बाद यदि सेल्फ या सेल्फ वाला वर्ड लिखा जाए तो हम लोग इसी को कहेंगे रिफ्लेक्सिव, ठीक है। एक एग्जाम्पल लेते हैं।
एक example, I myself is a teacher, मैं खुद एक टीचर हूँ, ठीक है। He killed himself, he killed himself, he killed himself by, uh, इसको यहाँ रहने दिया जाए, यहीं पे देखिए हम लोग, ही किल्ड हिमसेल्फ। इन दोनों सेंटेंस में देखिए ये क्या है, वर्ब, ये क्या है, सब्जेक्ट, ये सेल्फ वाला। ये कहाँ पे आया है, तो वर्ब के बाद, वर्ब के बाद आया तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, इसको हम लोग कहेंगे रिफ्लेक्सिव। और यहाँ देखिए ये आई क्या है, सब्जेक्ट, ये सेल्फ वाला वर्ड कहाँ आया, सब्जेक्ट के तुरंत बाद, ये क्या है, वर्ब, वर्ब के पहले। इसको हम लोग क्या कहेंगे, इसी को हम लोग कहते हैं एम्फेटिक। क्या कहेंगे, एम्फेटिक। डाउट क्लियर है? आइए अब इनको समझने के बाद आशा करते हैं कि इनके सारे डाउट आपके क्लियर हो चुके होंगे। आइए अब हम लोग चलते हैं स्लाइड की तरफ और इन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है आपके सामने, फिर से ये वही बात, ये देखिए आपको क्या दिख रहा है, तो आपको दिख रहा है अवेल, ही शैल अवेल, ठीक है, he shall avail of this opportunity. ये देखिए प्रेपोजिशन ऑफ का ऑब्जेक्ट है, न कि इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें यूज करना होगा, यहाँ पे हमें यूज करना होगा रिफ्लेक्सिव हिमसेल्फ, ठीक है। द फार्मर पॉइजन्ड हिम, जो किसान था उसने खुद को भी पॉइजन दिया और अपने बच्चों को भी पॉइजन दे दिया। हो सकता है कि आर्थिक तंगी से या किसी परेशानी से मजबूर रहा हो, उसने अपने सभी बच्चों को भी पॉइजन दे दिया और खुद भी पॉइजन खा लिया। अब जरा देखिए ये पॉइजन क्या है, पॉइजन क्या है, वर्ब है, ठीक है। तो पॉइजन खाने का जो काम किया किसने किया, फार्मर ने। मरेगा कौन, वही मरेगा। तो यहाँ पे हिम की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, हम लोग यूज़ करेंगे हिम सेल्फ। क्या यूज़ करेंगे हम लोग, हिम सेल्फ का यूज़ करेंगे। Next, she told him that I availed the opportunity. देखिए ये अवेल है और यहाँ पे ये अपॉर्चुनिटी लगा हुआ है, इस वर्ब का ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट ये हो गया, तो यहाँ पे रिफ्लेक्सिव का यूज़ नहीं होगा। इस सेंटेंस का आंसर क्या बनेगा, तो आंसर हमारा बनेगा नो एरर। क्या बनेगा, नो एरर, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे चलते हैं अगले स्लाइड की तरफ, और यहाँ पे फिर से आप देखिए आपको फिर कुछ क्वेश्चन यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं, तो इन क्वेश्चन को आप ज़रा खुद से सॉल्व करने का प्रयास कीजिए। सबसे पहले चलते हैं हम लोग नीचे वाले क्वेश्चन में। You must take regular exercise to keep our self fit. अब जरा देखिए सब्जेक्ट क्या है, वी।
आप रेगुलर बेसिस पे नियमित रूप से एक्सरसाइज करेंगे तो फिट कौन रहेंगे? आप ही रहेंगे। मान लीजिए मैं एक्सरसाइज करता हूँ तो फिट कौन रहेगा? मैं ही रहूँगा। <clears throat> एक्सरसाइज करने वाला भी मैं, प्रभावित होने वाला भी मैं। सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों सेल्फ है, दोनों सेम है। दोनों यदि सेम है तो वी का रिफ्लेक्सिव क्या होता है? आर सेल्फ नहीं होता है, बल्कि क्या होता है? Are selves, are selves. तो हमने क्या बोला था, एरर दो ही जगह आता है, या तो रिफ्लेक्सिव के सेक्शन में एरर मिलेगा या प्रेपोजिशन के सेक्शन में एरर आपके एग्जाम में पूछा जाता है। और इन दोनों सेक्शन में यदि कोई एरर नहीं है तो आपका सेंटेंस बिल्कुल सही होता है। ठीक है, तो ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर कौन करेगा? तो इसका आंसर हम आपके लिए छोड़ देते हैं, इसका आंसर करेंगे आप कमेंट बॉक्स में। ठीक है, नेक्स्ट ये देखिए आपके CHSL exam में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसको हम लोग जरूर बनाएंगे। आइए इनको हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। The mobile phone which was primarily used to communicate with the outside world has now become our primary instrument of being wrapped up in our own self. अब जरा देखिए, our own self नहीं होगा, इसकी जगह क्या होगा? तो इसकी जगह हम लोग यूज करेंगे आर सेल्व्स। ठीक है, इसमें यह बताने का प्रयास किया गया कि मोबाइल फ़ोन बेसिकली किस काम के लिए बना था, तो वो बना था आउटसाइड वर्ल्ड के लिए, बाहरी लोगों से संपर्क करने के लिए। लेकिन अब हो क्या रहा है कि अब इसका मुख्य रूप से इस रूप में यूज होता है कि हम लोग बेसिकली इसका यूज करके खुद ही को एंगेज रखते हैं। ठीक है, खुद को एंगेज रखते हैं कहाँ? अपने आप में। ठीक है, तो सब्जेक्ट भी कौन था? वी। ऑब्जेक्ट भी कौन? वी। तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों सेम हो गया, तो हम लोग क्या यूज करेंगे? रिफ्लेक्सिव। ठीक है, चलते हैं यहाँ से आगे। और ये सारे काफ़ी इजी क्वेश्चन हैं और सारे क्वेश्चन इसी पैटर्न के हैं, तो इसलिए आपको ऐसे क्वेश्चन को ज़रूर सॉल्व करना चाहिए। अब यहाँ पे ये एम्फेटिक का क्वेश्चन है, तो हम लोग इसको देखते हैं कि क्या ये एम्फेटिक है या रिफ्लेक्सिव है। आइए पढ़ते हैं question. I myself think that this investigation is biased. मैं खुद ये सोचता हूँ कि ये जो इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, जो छानबीन चल रहा है, पूछताछ चल रहा है, ये कै-, कैसा है? बायस्ड है। तो मैं खुद सोचता हूँ, I think my self नहीं, मैं खुद के बारे में नहीं सोचता हूँ, मैं खुद ये सोचता हूँ, इसलिए इसका आंसर क्या बनेगा? इसका आंसर बनेगा option number D, that is no improvement.
इसमें ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन था। ब्रैकेट वाले पार्ट में यदि कोई गलती थी तो उसके लिए आपको इम्प्रूव करने की ज़रूरत थी, और यदि ब्रैकेट वाले पार्ट में कोई भी ग्रामर का एरर नहीं था तो आपको किसी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं होती है, किसी चेंज की कोई ज़रूरत नहीं होती है, तो आपका आंसर होता है नो इम्प्रूवमेंट। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी देखिए आपके एसएससी में पूछा गया, इसलिए इस क्वेश्चन को आप जरूर से बनाएंगे। तो आप एक बार इसको खुद से ट्राई कर लीजिए। अब आते हैं इसको हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। I would love to avail, to के बाद अवेलिंग नहीं होता, टू अवेल होता है, ठीक है। अब ज़रा देख लीजिए अवेल ऑप्शन देखिए, अवेल माई सेल्फ हो सकता है, ये ये टू अवेल ऑफ ही तो होगा नहीं, क्योंकि आप यदि किसी छोटे से हॉलिडे पे जाएंगे, एक छोटी सी छुट्टी लेंगे वर्क से, काम से, तो उसे बेनिफिटेड कौन होगा? आप ही होंगे। इकोनॉमिकल नुकसान किसको होगा? आप ही को होगा, ठीक है। तो सब्जेक्ट भी आप, ऑब्जेक्ट भी आप। तो यहाँ पे क्लियर है कि इस अवेल वर्ब के बाद सबसे पहले टू के बाद क्या आता है, तो प्रेपोजिशन टू के बाद यदि कोई वर्ब आता है तो वो रहता है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में, ठीक है। Except the cases of gerund, gerund के केस में कुछ केसेस में ऐसा नहीं होता है, उसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे जीरंड में, ठीक है। यहाँ पे चलें तो टू के बाद क्या था, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो सबसे पहले टू प्लस अवेल होगा, to avail, to avail, to avail. अब चूंकि यहाँ पे रिफ्लेक्सिव का यूज होगा और इसमें रिफ्लेक्सिव नहीं है तो ये आंसर गलत हो गया, और चूंकि यहाँ पे एरर है इसलिए नो इम्प्रूवमेंट भी हमारा आंसर नहीं होगा। अब हमारा आंसर दो ही हो सकता है, या तो ऑप्शन नंबर ए या तो ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए इसमें माई सेल्फ लगा हुआ है, लेकिन अवेल के साथ ऑफ भी आता है, ये हमने थोड़ी देर पहले आपको लिखकर बताया था। तो यहाँ देखिए अवेल भी लगा हुआ है, टू भी लगा हुआ है, ये रिफ्लेक्सिव भी लगा है और ये ऑफ भी लगा है। तो ऑप्शन नंबर ए पूरी तरीके से करेक्ट है, इसलिए हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चन काफ़ी आसान है, तो इसका आंसर आप खुद करेंगे। कहाँ पे? कमेंट बॉक्स में यूट्यूब के। ये वही बात है जो अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको एग्जाम्पल के माध्यम से बताया था। आइए इस एक क्वेश्चन को ऊपर वाले को हम बनाते हैं, नीचे वाले फिर छोड़ते हैं आपके लिए। To get into the building, ठीक है, to get into the building मतलब बिल्डिंग में घुसने के लिए, प्रवेश करने के लिए। I will disguise as a reporter मतलब मैं खुद को, मैंने खुद को रिपोर्टर के रूप में छुपा लिया, रिपोर्टर के तरीके से रूप धारण करके कैमरा वगैरह लेके, माइक वगैरह लेके पहुंच गए, भाई हम इंडिया टीवी की तरफ से या एक्स वाई जेड टीवी की तरफ से आए हैं, ठीक है। और इस तरीके से ऑफिस बिल्डिंग में आप एंट्री कर जाते हैं, ठीक है। तो देखिए छुपाने का काम कौन करेगा, सॉरी डिस्गाइज का मतलब क्या होता है? किसी वेश में, वेश बदलना, छुपाना। तो छुपने छुपाने का काम कौन करेगा? ये आई करेगा। सब्जेक्ट क्या हो गया? आई हो गया। और छुपाएंगे तो बिल्डिंग में प्रवेश किसको मिलेगा? आप ही को, ठीक है। तो उस काम से प्रभावित भी आप ही हुए, इसलिए इस डिस्गाइज के बाद हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे माई सेल्फ। क्या यूज़ करेंगे डिस्गाइज के बाद? My self. तो I will disguise myself as a reporter, ठीक है। नीचे वाले क्वेश्चन का आंसर आप करेंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो अब यहाँ पे आते हैं हम लोग और यहाँ से एम्फेटिक, एम्फेटिक को समझना शुरू करें। अब ज़रा देखिए, आप में से कुछ बच्चों को लग रहा होगा कि ये सेंटेंस नंबर जो सेकंड वाला है, नीचे वाला जो सेकंड सेंटेंस है, आप में से कुछ बच्चों को लग रहा होगा कि बिल्कुल सही है। यदि आप में से किसी को कहा जाए कि आप इंट्रोडक्शन दीजिए, तो इंट्रोडक्शन देने के लिए आप में से कुछ लोग यदि कभी भी कहीं भी किसी भी स्पोकन क्लास में गए होंगे तो वहाँ पे आपको इसी तरीके से सिखाया जाता है। क्या सिखाया जाता है? देखिए, मार्केट में एकदम नया कॉन्सेप्ट है, पहली बार है, किसी के पास नहीं है, ये हम सिर्फ और सिर्फ आप ही को दे रहे हैं सबसे पहले, ठीक है। इसी तरीके से आपको बेवकूफ़ बनाया जाता है। और सिखाया क्या जाता है कि जब भी कभी आपको इंट्रोडक्शन देना हो तो आप इंट्रोडक्शन इस तरीके से देंगे। जैसे मान लीजिए मैं अजीत कुमार हूँ, तो मुझे अपना इंट्रोडक्शन देना हो तो हम लोग कुछ इस तरीके से देंगे, myself is Ajit Pandey, myself is Ajit Pandey. इसी तरीके से बोलना आपको सिखाया जाता है, ठीक है। अब जरा देखिए कि ये ग्रामेटिकली कहाँ सही है और कहाँ गलत है। हमने अभी थोड़ी देर पहले आपको रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक दोनों के बारे में बताया था। रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक दोनों के बारे में अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको आज ही के इसी क्लास में बताया था, और तब हमने आपको एक्सप्लेन करते हुए ये बताया था कि रिफ्लेक्सिव कहाँ आता है, तो यहाँ पर आता है। एम्फेटिक कहाँ आता है, तो यहाँ पे आता है। यही हमने आपको बताया था। एम्फेटिक कहाँ आता है, सब्जेक्ट के तुरंत बाद आता है। रिफ्लेक्सिव कहाँ आता है, वर्ब के तुरंत बाद आता है। अर्थात सेल्फ या सेल्फ से लगा हुआ कोई भी वर्ड कहाँ पर आ सकता है, तो या तो वर्ब के तुरंत बाद आ सकता है या सब्जेक्ट के तुरंत बाद आ सकता है। अब आप खुद जरा यहाँ पे ध्यान से देखिए, चेक कीजिए और बताइए कि सेल्फ या सेल्फ से लगा हुआ कोई भी वर्ड क्या कभी भी किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में आ सकता है? कभी भी नहीं आ सकता, कभी भी नहीं आ सकता।
यदि कभी भी कहीं भी किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में सेल्फ या सेल्फ्स लगा हुआ वर्ड लिखा जाए तो वो ना तो इम्फेटिक होगा और ना ही रिफ्लेक्सिव होगा, अर्थात दोनों में से कोई भी नहीं होगा, अर्थात वहाँ पे ग्रामर की गलती होगी। तो आप अब ये सीख लीजिए, कम से कम अब ये सीख लीजिए कि आगे से कभी इस तरीके के शब्दों का प्रयोग आप नहीं करेंगे। वाक्य में इस तरीके से सेल्फ या सेल्फ्स वाले वर्ड का यूज आप नहीं करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा? तो इसको ठीक करने के लिए ऐसा लिखा जा सकता है, I myself is Ajit Kumar, I myself is Ajit Kumar, ऐसा लिखा जा सकता है। ठीक है, अब ये ग्रामेटिकली तो करेक्ट हो जाएगा, लेकिन इसमें प्राउड का, घमंड का सेंस एक्सप्रेस होगा। जरा सोचिए, यदि हम लोग कभी कहीं किसी इंटरव्यू में जाते हैं तो इंटरव्यूअर के सामने हमारा आपका साक्षात्कार जो ले रहा हो, इंटरव्यू बोर्ड पैनल के सामने हम लोग पोलाइटनेस के साथ बात करेंगे या रूडनेस के साथ। किसी से कोई काम निकलवाना हो तो उसे सप्रेम बात करना होता है, विनयपूर्वक बात करना होता है। अब इसका अर्थ ये है, मैं खुद अजीत पांडे हूँ, मैं खुद अजीत पांडे हूँ। जरा सोचिए, आप कहीं भी चले जाइए जॉब के लिए, छोड़ दीजिए सरकारी नौकरी बड़ी चीज़ हो गई, छोटा सा प्राइवेट जॉब आपको करना हो कहीं भी, कभी ट्रायल ले लीजिएगा, और इंटरव्यू बोर्ड के सामने या जो भी आपका इंट्रोडक्शन ले रहा हो, जो आपको जॉब देने के लिए बैठा हो, उसके सामने जाके कहिएगा आप हमें नहीं जानते, मैं खुद एक्स वाई जेड हूँ, अपना नाम लेकर, तुरंत वहीं से आपका रिजेक्शन हो जाएगा। अब इसको ठीक करने का क्या तरीका है? आप इसको दो तरीके से करेक्ट कर सकते हैं। करेक्ट करके आप दो तरीके से इसको ठीक करके लिख सकते हैं या बता सकते हैं। कैसे, आइए हम इसकी चर्चा कर लें। तो इनको ठीक करने का एक तो पहला तरीका है I am Ajit Pandey, ठीक है, I am Ajit Pandey. दूसरा क्या तरीका है? एक दूसरा भी तरीका है जिसका आप यूज कर सकते हैं, this is Ajit Pandey, this is Ajit Pandey. बात समझ में आ रही है? इस तरीके से आप इनका यूज कर सकते हैं और इन दोनों ही तरीके से यूज करके आप ग्रामेटिकली और मीनिंगफुली पोलाइटनेस के साथ अपनी बात को रख सकते हैं, अपना परिचय दे सकते हैं। ठीक है, आइए इनको समझने के बाद हम लोग चलते हैं इस स्लाइड पे और यहाँ पे इन दोनों ही क्वेश्चन में हम लोग एरर को ठीक करने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं सेकंड वाले सेंटेंस की। तो माई सेल्फ राजेश मेहता होगा ना, इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? I am Rajesh Mehta. ऊपर वाले में क्या होगा, इसको दो तरीके से ठीक कर सकते हैं, या तो सी सॉ द थीफ या she herself saw the thief. अब देखिए ओन होगा नहीं, सेल्फ सेम सी होगा नहीं, आंसर क्या बना? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो ये काफ़ी आसान सा सेक्शन है जिसको आप सब लोग ठीक तरीके से सीख के समझ के इनके क्वेश्चन को खुद से सॉल्व कर सकते हैं। आइए इस सेकंड वाले क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करें, चूँकि ये अपने प्रीवियस ईयर में पूछा गया है इसलिए इसको ज़रूर से सॉल्व करते हैं। चलिए, dash and my young brother went to the movie all by our self. अब देखिए यहाँ पे आर सेल्फ्स का प्रयोग किया गया है, तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा आई, यहाँ पे क्या आएगा गिवन आंसर में। तो जितने भी ऑप्शंस गिवन हैं, माइन का यूज होगा नहीं, माई सेल्फ का यूज होगा नहीं, माई सेल्फ कभी सेंटेंस के बिगिनिंग में आ नहीं सकता और ये खुद अपने आप में रॉन्ग है इसलिए होगा नहीं। अब एक ही ऑप्शन बचा हमारे पास आई। ठीक है, तो I and my younger brother. Next ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर आप खुद करेंगे, कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में। तो कुछ क्वेश्चन जानबूझकर हम आपके लिए छोड़ जा रहे हैं। अब यहाँ पे आइए हम लोग सीखते हैं कि ये ईदर नीदर, जिसको हम लोग आइदर या नाइदर भी पढ़ते हैं, तो आइदर नाइदर का यूज़ एंडिंग पोजीशन में हम लोग कब करते हैं। तो इनके लिए हम लोग सीधा चलते हैं क्वेश्चन में, और क्वेश्चन को ज़रा आप यहाँ ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए। Wheat is not native to India and barley. देखिए कहा गया कि गेहूं जो है भारत का अपना नहीं है। जैसे आलू हम लोग खाते हैं, आलू भी भारत का अपना नहीं है। जैसे ऑरेंज हम लोग खाते ज़रूर हैं बट वो ऑरेंज इंडिया का नहीं है। पूरे दुनिया में ऑरेंज जहाँ कहीं भी गया, ये कहाँ से शुरू हुआ, तो शुरू हुआ चाइना से। टी कहाँ से शुरू हुआ, तो शुरू हुआ चाइना से। ठीक है, तो ऐसी कई चीज़ें हैं जो दुनिया में चाइना की देन है। तो न तो वीट और न ही बार्ली, वीट भी इंडिया का नहीं है और बार्ली भी इंडिया का नहीं है। तो यहाँ सेंस कैसा डिराइव हो रहा है, कैसे सेंस की ज़रूरत है, तो नेगेटिव सेंस की ज़रूरत है। तो इसके लिए अब देखिए चूंकि वहाँ फीलर है और वहाँ भरने की ज़रूरत है, सेंस वहाँ निकल रहा है, तो नो इम्प्रूवमेंट होगा नहीं। इधर का यूज़ करते हैं हम लोग पॉजिटिव सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए पॉजिटिव सेंस में। दो में से किसी एक को बताने के लिए या तो ये या तो वो। ठीक है, नाइदर का यूज़ करते हैं दो में से किसी एक नहीं, माने दो में से कोई नहीं, न तो ये न तो वो, ऐसे सेंस में। अब देखिए यहाँ पे ये दोनों ही आंसर बिल्कुल करेक्ट हैं, दोनों ही आंसर बिल्कुल करेक्ट हैं। इजंट आइदर, इजंट लगा दिए, यहाँ नॉट लग गया, आइदर लग गया तो सेंस वही हो गया, और इज नाइदर तो ये भी सेंस वही हो गया। ये दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं। यदि कोई भी दो सेम ऑप्शन किसी भी एक ही क्वेश्चन में करेक्ट हो जाए, ठीक है, तो सीक्वेंस में जो पहले नंबर पे रहेगा वो होता है हमारा आंसर। ठीक है, इसको समझने का एक दूसरा भी कॉन्सेप्ट है। क्या कॉन्सेप्ट है ये देखिए, एंड। एंड क्या है? कंजक्शन है। तो आपने बचपन से पढ़ा है, क्या पढ़ा है? राम एंड श्याम, ऐसा पढ़े हम। तो राम क्या है? नाउन है। श्याम क्या है? नाउन है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। यानी एंड के पहले जो पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है, एंड के बाद भी वही पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है, या एंड के पहले जो स्ट्रक्चर होता है, एंड के बाद भी वही स्ट्रक्चर हम लोग रखते हैं। अब एंड के पहले जो सेंटेंस है, इस सेंटेंस में देखिए ये क्या है? नाउन है। ये क्या है? वर्ब है, और ये not. In the same way यदि ऊपर वाले स्ट्रक्चर को हम लोग यूज़ करते हैं तो यानी ऑप्शन नंबर ए को यूज़ करते हैं तो बार्ली क्या हो गया? नाउन हो गया, फिर क्या हो गया? इज, फिर क्या हो गया? नॉट। यहाँ देखिए तो noun plus is plus not, noun plus is plus not, ठीक है, दोनों स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम हो गया, इसलिए भी हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। One who perpetually hesitates which of the two things will do first will ultimately do neither. एक ऐसा व्यक्ति जो लगातार हिचकिचाता है कि दो चीज़ों में से या दो कामों में से हम पहले कौन सा करें, वो दोनों में से कोई भी नहीं कर पाता। अब देखिए यहाँ भी सेंटेंस के लास्ट में क्या लगा हुआ है? नाइदर। दो में से कोई भी नहीं, न तो ये न तो वो, न तो पहला कर पाया न तो दूसरा कर पाया। ठीक है, चलिए तो नीदर का यूज हो गया। ये काफ़ी आसान सा सेक्शन था। अब ये देखिए, ये यहाँ से हम लोगों को पढ़ना है रेसिप्रोकल pronoun. अब रेसिप्रोकल में हम लोग क्या-क्या पढ़ते हैं, आइए फटाफट इनकी चर्चा हम लोग करते हैं। तो रेसिप्रोकल में हम लोग पढ़ते हैं ईच अदर, फिर पढ़ते हैं ईच अदर के बाद पढ़ते हैं हम लोग ईदर, सॉरी सबसे पहले ईच अदर। ईच अदर का यूज़ हम लोग कब करते हैं, तो दो में से दोनों एक दूसरे के लिए परस्पर दो व्यक्ति या वस्तु के बीच म्यूचुअल रिलेशन को दिखाने के लिए, म्यूचुअल आपसी परस्पर सहयोग संबंध को दिखाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं ईच अदर। जैसे husband and wife help each other, लिखते हैं एग्जाम्पल, Husband and wife help kitchen में दोनों एक दूसरे की मदद करते हैं, ठीक है। अब दो से ज़्यादा में से किसी एक का सेंस एक्सप्रेस करना हो, दो से ज़्यादा में से किसी एक का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो हम लोग यूज़ करते हैं एनी वन। दो में से किसी एक का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो हम लोग यूज़ करते हैं आइदर। अब इसको थोड़ा सा क्लीन करते हैं और हम आपको लिख के दिखाते चले। देखिए देखिए दो में से किसी एक की चर्चा करनी हो तो हम लोग किसका यूज़ करते हैं, आइदर। या तो ये या तो वो, या तो राम या तो श्याम, तो आइदर का यूज़ करेंगे, ठीक है। आइदर ऑफ का यूज़ करेंगे। दो में से कोई नहीं, न तो राम न तो श्याम, तो हम लोग किसका यूज़ करेंगे, नाइदर का। किसका यूज़ करेंगे, दो में से कोई नहीं का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो किसका यूज़ करेंगे, नाइदर का, ठीक है। दो से ज़्यादा में से कोई नहीं का सेंस एक्सप्रेस करना हो, दो से ज़्यादा में से कोई नहीं, मतलब ये डिनोमिनेटर है हर, ठीक है, दो से ज़्यादा में से कोई एक का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो हम लोग यूज़ करते हैं एनी वन। जैसे बहुत सारे बच्चों में से किसी एक को हमें बाहर भेजना हो तो हम यूज़ करेंगे any one of you, any one of the students, ठीक है। लेकिन दो से ज़्यादा में से किसी नहीं का सेंस एक्सप्रेस करना हो, कोई नहीं का सेंस एक्सप्रेस करना हो, जैसे इस क्लास में बैठे हुए बच्चों में से कोई भी बच्चा SSC exam में फेल नहीं करेगा, SSC cgl या CHSL टीयर 1 में कोई भी बच्चा फेल नहीं करेगा। तो दो से ज़्यादा में से कोई नहीं का सेंस एक्सप्रेस आ रहा है, तो दो से ज़्यादा में से कोई नहीं अर्थात जीरो का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो इसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं नन का या नो वन का, नन या नो वन का यूज़ करते हैं। बात समझ में आ गई। चलिए अब इन्हीं कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम लोग यहाँ पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। यहाँ देखिए, any one of Lalu, Nitish and Paswan is responsible for the plight condition of Bihar. देखिए लालू कितने हो गए, सॉरी कैंडिडेट, ये देखिए लालू 1 2 3, इन तीनों में से कोई एक जिम्मेवार है, तो तीनों में से कोई एक, देखिए तो कोई एक होगा तो कैसा होगा, सिंगुलर, इसलिए वर्ब लेगा सिंगुलर, ठीक है। Have you gone through either of these three, अब देखिए either of these three, three chapters, दो से ज़्यादा हो गया तो आइदर की जगह हम यहाँ क्या यूज़ करेंगे, हम यूज़ करेंगे एनी वन।
Any one of these three chapters. ठीक है, neither of Ram and Lakshman, ये देखिए राम एक और ये लक्ष्मण दूसरा, इन दोनों में से कोई भी प्रेजेंट नहीं था कब, जब रावण आया था। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ गया, नाइदर। ठीक है, काफ़ी आसान सा कॉन्सेप्ट है। तो अब यहाँ से आगे चलते हैं और ये सारे इजी क्वेश्चन हैं, इन सारे क्वेश्चन का आंसर आप करेंगे कमेंट बॉक्स में। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हम आपको लेकर चलते हैं बोथ की तरफ। देखिए each of, all of, both of. सबसे पहले बोथ का यूज़ कब करते हैं? बोथ का यूज़ दो में से दो का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो। राम और लक्ष्मण दोनों अनुपस्थित थे, both Ram and Laxman, both Ram and Laxman were absent. तो बोथ के बाद आने वाला सब कुछ प्लूरल होता है। कैसा होता है? बोथ के बाद आने वाला नाउन या pronoun ये कैसा रहेगा? तो ये रहेगा प्लूरल, और इसके बाद इधर आने वाला वो भी कैसा रहेगा? ये भी रहेगा प्लूरल, सब कुछ प्लूरल। ठीक है, ऑल ऑफ माने सबका सब, ऑल ऑफ द स्टूडेंट्स माने सारे के सारे student, each of the students. जैसे मान लीजिए आज मेरा बर्थडे हो और हम अपने बर्थडे के दिन आप सभी बच्चों को एक एक टॉफ़ी दे रहे हो, तो बाद में हम पूछें कि क्या कोई बाकी रह गया, हमें आंसर मिला कि each of the students got one two three, मतलब जितना भी हम दिए हों कि प्रत्येक स्टूडेंट को मान लीजिए दो टॉफ़ी मिल रहा हो, ठीक है, तो दो के रेशियो में हमने दिया हो, तो each of the students got two toffees, ठीक है, ऐसा। तो इस सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए, प्रत्येक के अर्थ में सेंस एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं ईच ऑफ का, ठीक है। तो आइए अब इनके कुछ क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते चलें। फिलहाल इनका कोई क्वेश्चन हम लोगों को यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। वन और समवन तो हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि समवन के लास्ट में क्या लगा, वन, मतलब ये क्या है, ये इंडिफरेंट pronoun है। इसका यूज़ वन या बॉडी किसी वर्ड के लास्ट में लगा हो तो होता है इंडिफरेंट pronoun, लेकिन उसका यूज़ करते हैं हम लोग लिविंग बीइंग के लिए सिंगुलर नंबर में, और उसके बाद आने वाला वर्ब और बाकी सारी चीज़ें भी रहती है सिंगुलर, ठीक है। वन क्या होता है भाई, तो वन भी होता है सिंगुलर, उसके बाद आने वाला सब कुछ होता है सिंगुलर। और फिर pronoun के टेबल में हमने आपको बताया था कि ये वन फैमिली जो होता है, इसके बारे में हमने आपको बताया था कि वन का अपना फैमिली है और प्रत्येक फैमिली के अपने अपने मेंबर्स होते हैं, अपने अपने हेल्पर होते हैं और उसका हेल्पर उसी फैमिली से आता है। ये सब्जेक्टिव केस था, ये ऑब्जेक्टिव केस था, ये पॉसेसिव एडजेक्टिव था और ये पॉसेसिव pronoun था, ठीक है। तो पॉसेसिव एडजेक्टिव का यूज़ कब करते हैं, पॉसेसिव pronoun का यूज़ कब करते हैं, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ कब करते हैं, इन सब की चर्चा हमने pronoun के फर्स्ट क्लास में डिटेल में की थी आपके साथ।
तो यदि किसी का वो वीडियो छूट गया हो तो उसको ज़रूर से देख लीजिएगा। अब आइए इनका कुछ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे बनाना शुरू करते हैं। तो चलते हैं यहाँ पे और इन सारे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करते हैं फटाफट। One should respect their parents, तो देयर की जगह पॉसेसिव एडजेक्टिव, वन का पॉसेसिव एडजेक्टिव क्या होता है, तो ये होता है वंस, ठीक है। Next, one should keep one's word, ये वंस पॉसेसिव एडजेक्ट, एडजेक्टिव नहीं है, ये क्या है, पॉसेसिव pronoun है। और ये वर्ड क्या है, तो ये नाउन है। वर्ड का मीनिंग शब्द नहीं, वचन, प्रॉमिस, ठीक है। तो ये चूंकि नाउन है, नाउन के पहले क्या आएगा, पॉसेसिव एडजेक्टिव। पॉसेसिव एडजेक्टिव में वन का फॉर्म क्या होता है, ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अगले कुछ क्वेश्चन में। Someone is waiting for you, कोई तुम्हारा इंतजार कर रहा है। Someone is making a noise, कोई हल्ला कर रहा है। समवन्स मोबाइल इज रिंगिंग, किसी का मोबाइल बज रहा है, ठीक है। तो इनमें कहीं कोई एरर नहीं है, इसका answer no error, no error, no error, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। इस क्वेश्चन को हम लोग जरूर बनाएंगे क्योंकि ये अपने एग्जाम में पूछा गया है। तो क्वेश्चन को पढ़ते हैं। A youth is dash who is not a child anymore and is yet to enter adulthood. अब यहाँ देखिए, हु के बाद जो पार्ट आ रहा है ये कैसा है, नेगेटिव है। इस नेगेटिव वाले पार्ट से, इस नो नॉट वाले पार्ट से हमें कोई मतलब नहीं है। इसके पहले वाले पार्ट को देखिए, इसके पहले वाला पार्ट कैसा है, पॉजिटिव। तो हम लोग एनी का यूज करते हैं नेगेटिव सेंस या इंटरोगेटिव सेंस में। नो वन का यूज होगा नहीं, एवरी का यूज होगा नहीं। अब एक ही ऑप्शन बचा हमारे पास, समवन। क्या बचा हमारे पास, समवन। तो हमारा आंसर क्या बचा, हमारा आंसर क्या बना, a youth is someone. Youth जो है एक ऐसा व्यक्ति होता है who is not a child anymore, जो बच्चा अब नहीं रहा हो, and is yet to enter adulthood, और जो अब एडल्टहुड में प्रवेश करने जा रहा हो, ठीक है। अब यहाँ से पढ़ना हम लोग शुरू करेंगे अगले क्लास में। ये relative pronoun का कॉन्सेप्ट यहाँ से आपका शुरू होता है, हुज और ऑफ विच। तो इनको हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे अगले क्लास में। अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे pronoun का relative pronoun वाला सेक्शन, ठीक है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। pronoun से यदि क्वेश्चन आए तो मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाए, तो उसकी प्रबल संभावना होती है relative pronoun से, ठीक है। तो अगले क्लास में हम लोग शुरू करेंगे पढ़ना relative pronoun, ठीक है। तो यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।
ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाएं, अपने भाई बंधु, पड़ोसी, सगे संबंधियों सबको इसको शेयर करने के लिए कहें और सबके साथ खुद भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा की संख्या में बच्चे एसएससी में सेलेक्ट हो सकें। ठीक है, तो आज के क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।